नमस्कार दोस्तों अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी खाबर आ रही है दिल्ली एनसीयार के कई स्कूलों को आज सुबह बंब से उड़ाने की दमकी मिली है इसके बाद स्कूलों और प्रिसासन में हट कम मच गया बताया जा रहा है कि बंब की दमकी इसकूलों को इमेल के जरिये भेजी गई है रिपोर्ट्स के अनुसार पचास से ज़्यादा इसकूलों को इमेल के जरिये बंब से उड़ाने की दमकी मिली है दमकी के बाद इस्कूल प्रिसासन ने एहतियात के तोर पर इस्कूलों को खाली करा दिया है और जो बच्चे इस्कूल आ गए थे उन्हें वापस घर बेज दिया गया है बमकी दमकी की सूचना के बाद पुलीस बम इस्कूले हैं उनको बम से उड़ाने की दमकी दी गई है इन इस्कूलों में हजारों की संख्या में छात्र और छात्राएं पढ़ते हैं जिन इस्कूलों को दमकी बिली हैं उनमें DPS द्वारका, DPS वसंत कुंज, DPS नोईडा, DPS रोहिनी, Green Valley, नजफगर, DAV पीतमपुरा, मदर मेरी स्कूल, मियूर विहार, संस्किर्थी स्कूल, DAV साउध वेस्ट और MET साके जैसे स्कूल सामिल है यहां पर दोस्तों बता दे कि जो मेल आई थी, इमेल के जरिए, उस मेल को ट्रेक करने में जो साइबर सेल की टीमें हैं, वो जिटी हुई हैं और मगी धमकी का इमेल मिलने के बाद एतियातन के तौर पर स्कूलों को खाली करवा दिया है, और बच्चे इस्कूल आ गए थे, उन्हें वापस घर बेज़ दिया गया है डीपियेस, नॉइडा की प्रेंसिपल कामिली ने बताया कि आज सुबह उनको इमेल मिला, प्रेंसिपल का कहना है कि वो रिस्क नहीं ले सकते थे ऐसे में इमेल मिले के तुरंत बाद पुलिस को सूजना दी गई, इसके साथ ही स्टुडेंट के परिजनों को भी जानकारी दी गई दोस्तो जैसे ही कई पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल भेच चुके थे, पेरेंट्स को स्कूलों की तरफ से छुट्टी का मेसेज मिला, शुरू में तो पेरेंट्स को छुट्टी का कारण पता नहीं चला, लेकिन बाद में उन्हें बंब की धमकी वाली खाबर मिली तो दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि अभी जो साइबर सेल की टीमें हैं वो जो मेल से दमगी भरा इमेल आये था उसको अभी छानमी उसकी चल रही है और अपडेट चैनल पर मिलती रहेगी चैनल को सबस्ट्राइब करके वेल आगे उनको प्रेस करें